जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा। वीडियो को पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला प्रश्न है, 1 जुलाई को हम लोग राष्ट्रीय चिकित्सक चिकित्सक दिवस, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाते हैं, यानी कि नेशनल डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। तो किसकी याद में सेलिब्रेट करते हैं, क्यों करते हैं? तो डॉक्टर विधान चंद्र रॉय, विधान चंद्र रॉय की जयंती है और 1 जुलाई को ही इनकी पुण्यतिथि भी। इनका जन्म जो है 1 जुलाई अठारह सौ बिरासी में पटना बिहार में हुआ था और इनका निधन 1 जुलाई उन्नीस सौ बासठ, एक जुलाई उन्नीस सौ बासठ में, यानी कि जयंती जन्मदिन और जिनका पुण्यतिथि है दोनों ही 1 जुलाई है। तो इनकी जयंती के अवसर पर हम लोग राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस यानी कि नेशनल डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। और डॉक्टर विधान चंद्र रॉय वेस्ट बंगाल के पहले गणतंत्र भारत के पहले स्टेट गणतंत्र स्टेट के मुख्यमंत्री भी थे, यानी कि भारत बंगाल के पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री थे। कब से कब तक? तो 1948 से उन्नीस सौ बासठ तक ये मुख्यमंत्री थे। और संविधान जब पारित हो गया 26 जनवरी 1950 में जब लागू हो गया, उसके बाद उस तरह से गणतंत्र भारत में ये वेस्ट बंगाल के पहले मुख्यमंत्री थे, ये देखा जाए तो इस तरह से भी समझना पड़ेगा। और इनका जन्म जो हम लोग देख लिया 1 जुलाई अठारह सौ बिरासी में पटना बिहार में हुआ था, ये भी ध्यान रखिएगा। पटना के ये जन्म हुआ था, परंतु ये बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री थे 1948 से उन्नीस सौ बासठ तक। और राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब से हम लोग मना रहे हैं? तो उन्नीस सौ इक्यानवे से, 1991 से राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस हम लोग मना रहे हैं। और वेस्ट बंगाल के जो पहले सॉरी दूसरे मुख्यमंत्री थे विधान चंद्र रॉय, इनको 1961 में भारत रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। और महात्मा गांधी के ये निजी निजी चिकित्सक भी थे, निजी चिकित्सक थे, ये पर्सनल डॉक्टर थे महात्मा गांधी जी के, डॉक्टर विधान चंद्र रॉय। और दुर्गापुर विधान दुर्गापुर, कल्याणी और विधाननगर ये वेस्ट बंगाल के तीनों शहर हैं। इन तीनों वेस्ट बंगाल के तीनों शहरों को विकसित करने में विधान चंद्र रॉय का नाम आता है। विकसित करने में बहुत बड़ा योगदान है, इनका श्रेय आता है डॉक्टर विधान चंद्र रॉय को। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकते हैं, तो इस तरह से इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, इसको चलिए नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। हुल दिवस, तो हुल दिवस 30 जून को, 30 जून को किस स्टेट में मनाया जाता है? तो झारखंड में। झारखंड में यह मनाया जाता है हुल दिवस। क्यों मनाया जाता है? तो 1885 में, 1885 में, 1885 में यह हुल आंदोलन हुआ था। किसके द्वारा? तो सिद्धू कान्हू जो आदिवासी समुदाय है, संथाल आदिवासी समुदाय है, सिद्धू कान्हू ये दोनों भाई हैं, इन दोनों के नेतृत्व में आदि अंग्रेजों और उपनिवेश के विरुद्ध में यह आंदोलन हुआ था। हुल दिवस जिसे नाम दिया गया था, हुल आंदोलन, हुल क्रांति 1885 में हुआ था। तो उसी की याद में हुल दिवस प्रत्येक वर्ष 30 जून को झारखंड सरकार मनाती है, झारखंड में मनाया जाता है 30 जून को।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है स्नेह राणा। स्नेह राणा एक टेस्ट मैच में 10 विकेट लेने वाली, 10 विकेट लेने वाली दूसरी भारतीय महिला बन गई है, दूसरी भारतीय महिला बन गई है ये। किसके अगेंस्ट में? तो साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में भारतीय महिला जो क्रिकेट टीम अभी चल रहा है टेस्ट सीरीज, तो उसमें साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में इन्होंने 10 विकेट लिया एक टेस्ट मैच में। तो पहली महिला कौन थी? तो झूलन गोस्वामी, झूलन गोस्वामी थी। इन्होंने 2006 में, 2006 में इंग्लैंड के खिलाफ, इंग्लैंड के, इंग्लैंड के अगेंस्ट में इन्होंने 10 विकेट लिया था झूलन गोस्वामी। तो इस बार से पहली हो गई झूलन गोस्वामी और दूसरी हो गई स्नेह राणा। और साउथ अफ्रीका के साथ अभी महिला का जो वनडे सीरीज चल रहा हुआ था उसमें भी रिकॉर्ड बने हैं कि यानी कि वनडे क्रिकेट में लगातार 2 शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी स्मृति मंधाना, साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में ही स्मृति मंधाना लगातार 2 वनडे क्रिकेट में शतक लगाने वाली। और उसमें और क्या रिकॉर्ड बना है? तो टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज शतक यानी कि एक सौ चौरानवे बॉल में 194 गेंदों पर 200 रन बनाने वाली पहली महिला बनी है, बनी थी शेफाली वर्मा। शेफाली वर्मा इन्होंने भी साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में इस तरह से रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड अभी इस सीरीज में बन रहा है। तो शेफाली वर्मा ने एक सौ चौरानवे पर 200 रन बनाया था। टोटल रन इनका, इन, टोटल रन इनका कितना था? तो एक सौ संतानवे बॉल पर इन्होंने 205 रन बनाकर ये आउट हो गई थी। और एक सौ चौरानवे, एक सौ चौरानवे बॉल पर 200 रन इन्होंने बनाया था। इनके, इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा था? तो इसके पहले वीडियो में हमने देखा था। तो शेफाली वर्मा ने एनेबल सथरलैंड, एनेबल सदरलैंड का रिकॉर्ड तोड़ा था। ऑस्ट्रेलिया की ये क्रिकेटर थी। इन्होंने एनेबल सदरलैंड ने 256 बॉल पर, 256 बॉल पर दोहरा शतक लगाया था, 256 बॉल पर। इसका रिकॉर्ड शेफाली वर्मा ने तोड़ा है। तो इस तरह से रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड ही बन रहे हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है Mahaneta life and journey of M Venkaiah Naidu. ये पुस्तक है, ये जो तीन पुस्तक है, 1 2 3, ये तीन पुस्तक जो वेंकैया उपराष्ट्रपति, पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के ऊपर में लिखी गई है, उनके लेखकों का नाम है ये। तो Mahaneta life and journey of M Venkaiah Naidu किसके द्वारा लिखी गई है? संजय किशोर, संजय किशोर द्वारा लिखी गई है। इसका विमोचन या लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। तीसरी, दूसरी है celebrating Bharat the mission of mission and message of Shri Venkaiah Naidu as thirteen vice president of India. इतनी बड़ी नाम है, पुस्तक की नाम है। तो इसका नाम, इसका जो लेखक है इसका नाम है सुब्बा राव, तीसरी है Venkaiah Naidu life in service, इसके लेखक हैं एस नागेश कुमार। सभी का विमोचन जो है पीएम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है और इनके ये लेखक हैं। इन तीनों पुस्तक जो है पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के ऊपर में लिखी गई, उनके जीवन पर आधारित में लिखी गई है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट भी है पुस्तक, पुस्तक का ही नाम है, पुस्तक का नाम है Manoj Vajpayee the definitive. Manoj Vajpayee the definitive, इसके लेखक हैं पीयूष पांडे। पीयूष पांडे मेन यह हिंदी भाषा में लिखी गई यह पुस्तक जो है हिंदी भाषा में लिखी गई है, हिंदी भाषा में यह पुस्तक लिखी गई जिसे कि पीयूष पांडे ने लिखा है, परंतु इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है रचित वत्स द्वारा। इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है रचित वत्स द्वारा। पुस्तक का नाम है Manoj Vajpayee the definitive. Manoj Vajpayee के जीवन पर आधारित यह पुस्तक है। मनोज वाजपेयी जो फिल्मी अभिनेता है, बॉलीवुड बॉलीवुड के जो एक्टर हैं, इनके ऊपर लिखी गई है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है भूपेंद्र सिंह रावत। भूपेंद्र सिंह रावत ये कौन है? तो इनका निधन अभी हाल में यानी कि 29 जून 2024 में हो गया है। 29 जून 2024 में हो गया है। ये फुटबॉल है, इनका संबंध जो है फुटबॉल से संबंधित, ये फुटबॉलर है, हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, परंतु ये गुजरात में सेटल हो गए, गुजरात में जाकर बस गए थे। इनका निधन जो गुजरात में ही हुआ है। तो हिमाचल प्रदेश के ये पहले फुटबॉलर थे जो कि भारतीय फुटबॉल टीम का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व इन्होंने किया था। भारतीय फुटबॉल टीम में ये खेल चुके हैं। तो भूपेंद्र सिंह रावत का निधन 29 जून 2024 में हुआ है और इन्हें इन्हें स्कूटर के नाम से भी जाना जाता था। स्कूटर, इनकी तेज रफ्तार के कारण इन्हें स्कूटर कहा जाता था। तो ये ध्यान रखिएगा, स्कूटर उपनाम भूपेंद्र सिंह रावत का संबंध रावत को कहा जाता है, इनका संबंध फुटबॉल खेल से है। निधन पचासी वर्ष की एज में हुआ है। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलिएगा, अपने स्टडी ग्रुप में अपने दोस्त यार के साथ भी शेयर भी करते चलिएगा। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। आप सबकी सफलता की मंगल कामना के साथ तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।